नमस्कार विजातियों आपका ओलाइन कक्षा में स्वाज़त है हम अधिन कर रहे हैं कक्षा 11 हमारा जो विश्य है अनिवारे हिंदी अनिवारे हिंदी में हमारी जो पाठे अपुष्टिक है आरोप भागे उसके जो कागरखंड का अध्याय है पाचमा भवानी पुषाद मुष्टिक है जिसमें कभी स्वत्मत्रता अधरोन के दोरान कारागार में बंद है और उसे अपने घर की याद आ रही है जब बारिश हो रही है तो बारिश के मात्यां से वहस हंदिश बेचता है और हर प्रका और कभी मानता है कि उसके घर वाले वे उसके लिए प्रिशान हो रहे होंगे दुखी हो रहे होंगे उसके माता पिता जो वो उससे बहुत अधी प्रेम करते हैं वे भी अतिनते दुखी हो रहे होंगे अब बरसात में अपने घर की जो याल है वो बार बार लो क्यांकर आग मेरे पिता से कहना कि मैं यहां भी कुछन पूलवक हूं और प्रकार से आहन देत हूं मज़े में हूं और मेरे आपको चिंता करने के अशुक्ता नहीं है तो ऐसी ही बातें हैं कभी कहरा हैं और उसी भाव को हम आगे पढ़ने हैं इस भाव चार के अंतरगत तो देखते हैं और कल भी अपनी परिवारवनों को क्या संदेश दे रहा है तो चलते हैं आगे अपने जो इनके द्वार अच्छी तरचना है घंकी याद और उसका भाल मज़वचार है उसमें हे सदिल् wil hariyya saman हे कि मेरे पुन्य पावन तुम बरस लोँ इन्यवर को यह लिए और देखेए पांसमा इसमें जो बताये हैं यह पांशम शिद्ध तो वे सावन को संभोधन के लिए आ रहे हैं कि है अरे सावन तो हर प्रकार से चावातर फ्रयारी फ्राने वाला है और हर प्रकार से तुझ सजा हुआ है तो है कि मेरे पुन्य पावन कि तुम मेरे पुन्य पवित्र जो है करमों का फल है तुम बरस रो नय वे बरसे पांस वे नहीं तरसे कि तुम बरस रो कि तुम्हारा काम नहीं बरस नहीं तो प्रकार से आएगी तुम्हारा काम जो है तुम करो लेकिन वे नहीं बरसे और वे ज उनकी आँखों में से अपने पास्चे पुत्र के लिए आंसों नहीं आई, वे रोई नहीं, पास्चे को वे न तरसे और वे पास्चे पुत्र के लिए वो तरसे नहीं, व्याकों नहीं हो, प्रिडित नहीं हो, मैं मज़े में हूँ सही है, घर नहीं हूँ बस जही है, अब इसको यह कह रहे है तो, तुम घर पे जाना, मेरे से यह जाना, कि मैं बज़े में हूँ सही है, तो में कहना। सही हूँ हूँ और मज़े में हूँ उख ही है। अवला कि यहां में वाकось है, जो करते हैं प्रम कई लोगा में भी अजोगे पकों पřिंगे हैं। कि यह बस बड़ा बस है इसी बस से सब विरस है अब इसमें कभी कहता है कि यह बस जो है दिखने तो चोटा सा है लेकिन यह बहुत बड़ी बात को लिए हुए है अब कैसे लिए हुए है क्योंकि यह आपने घर की बार बार इसको याद आ लिए है तो केवल बस कहने देने मात से ही उसकी पूर्थी नहीं हो जाती इसी बस से सब विरस है और इसी बस के अंदर सब विरस है यानकी विरस मुझे कोई भी रस के नभूती आनले के नभूती नहीं हो पा रही है तो अपने लक्स में देखते हैं तो बस सब जो तीन वार इसमें है हुए है तो यहां पे यमक अलंकार का प्रयोग किया गया है आगे बढ़ते हैं आगे इसकी किन्तों से यहने कहना उन्हें देते धीर रहना अब देखो अभी संदेज वहां के रूब मी करनी जुने इसको सावर को रूब कह रहा है कि तो घ्रप जायत आएज तौ एसा कहना कि तो उसके वास्तिक से दियती है उसके बारे बिल्कूल मत कहना कि यहां पर किस प्रकारशन को प्रताडित किया रहे है दुखी किया रहे है और तुम्हारे पुत्र पाँच़ पुत्र जो है वहां पे जेल करागान में दुखी है तुम्हारे लिए ऐसा कुछ लिए मत कहना उन्हें देते धीर रहना और तुम उन्हें धेर बंदाते रहना कि वह बिलकुल अच्छा है। हर प्रकार से वहां बे वह वहां पर रह रहा है उसे किसी पुगार को कोई कश्ट नहीं है तो ऐसे कहते हैं तुम मेरे पिता को धेरे बनाते रहना उन्हें कहना लिख रहा हूं उन्हें कहना पड़ रहा हूं अब कविश में कहता है कि तुम मेरे पिता से कहना अब तुन ही अब ये जो इन्हें शब्त है अपने पिता के लिए समोर्दित किया क्या है एक आदा सुचात्म कहसे कि अपने उन्हें कहना अब यह वैसे तो उन्हे बहुत जिंगी लए रहा ने लिए इससे पिष्ट से k发 दैने हैं ऐसा कहते हूं तुम मेरे पिता को धेरावं नाव करता हूं कि कहना नाम करता हूँ की कहना अब कभी इसमें कहता है कि तुम मेरे पिता से कहना कि मैं वहाँ भी काम कर रहा हूँ और कुछ कमा रहा हूँ नाम करता हूँ की कहना अब नाम करना हुँ यानिकि उनके पिता का नाम हर कोई ले रहे हर कोई अनतित हो रहे कि हाँ और ये उनका पुत्र है, तो वो कहता है कि मैं अपने आच्रान से, अपने व्यवार से, आपके नाम को रुश्य कर रहा हूं, चाहते हैं लोग कहना, मत करो कुछ शोक कहना, आपको अब इसमें कहता है, कि तो मेरे पिता से कहना, कि मुझे यहां पर लोग चाहते हैं, लोग मत किसी प्रकार का दूख मत कीजिए, शोक मत कीजिए, ऐसा तुम मेरे पितादी से कहने ना, और कहना मस्त हूँ मैं, कातने में वेस्त हूँ मैं, और कहता है, कि तुम ये मत कहना कि मैं वहाँ पर अत्यत दुखी हूँ, आपकी बारवार मुझे याद आ रही है, बलकि ये गहना कि मैं वहां में मस्त हूँ, अपने आप में रमा हुआ हूँ, मुझे किसी प्रकार का कोई कर्ष्ट नहीं है, कोई दुख नहीं है, कात नहीं में व्यस्त हूँ मैं, और गांदीजी द्वारा जो सुझाया गया मारग है, तो उसी मारग पे चलते हुए मैं वहां पे जेल में क कात रहा हूं अब क्योंकि कातने के लिए गांदीजी ने सभी को प्रेवित किया था क्योंकि जब विदेशी जो वस्तर थे उनके आभूती यह कि उनको जला दिया गया तो उसके बाद में सवदेशी जो था सवदेशी जो कपड़ा था उस पे बहुत अधिक बल दिया गया त तो जब हरकोई जो है वह शूत कातना प्रार्ण करेगा तो यह वस्तर का निर्मान होसकते हैं तो कातने कोणों जो Kitty झ det you तो वह कमी कहता है कि मैं जो है गांदीजी द्वारा सभाय कि मार disrupt कि हनुसार निर्देशी का इस कातने में वैस्त हूं वजन सतर शेर मेरा और भोजन धेर मेरा और शेर का बत्रों यह तोल के लिए आता था किलो जिस प्रकार से आज़कर चलना है अपनी तो मेरा वजन जो है वो सतर किलो हो गया है यहीं कि सतर शेर मेरा वजन है और भोजन धेर मेरा और मुझे धेर सारा भो प्रकार से यहां पे अपने जो यहां का जीवन है जीवका जीवन है उसमें हर प्रकार से आनदित हो प्रकार इं कियो क्योंकिम फुरद के यहां पे पढ़ लिक रहागा वह Thunder laws किसयम प्रकार का मुझे कॉई कर्ष्ट नहीं है कोई दुख नहीं है ऐसा संदेश जो है कभी सावन के बाद हमसे अपने पिता के पास भेज रहा है और कहा रहा है तो उसे जाके तुम मेरे दुख के बारे में बिल्कुल भी मत कहना बल्किम से कहना कि मैं वहाँ पे मस्त हूँ हर पिता से अनन्दिद हूँ और हर प्रकाल के जो सुविदाई है वो मुझे वहाँ पे प्राप्त हो रही है और वहाँ के जो लोग है वो भी मुझे चाहते हैं अर्दात मेरी जो इच्छाई हैं उनकी पूर्ती करते हैं वो तो इस प्रकाल से कभी में अपने जो भाव हैं अपने पिता के प्रती जो स्मर्पन कह सकते हैं प्रेम भाव है उसको अभिव्यत किया है और बरसाथ के मार्दम से उनके सामने जो परिवार का दृष्य उम्र रहा है और उसी बरसाथ के मार्दम से ये अपने जो संदेश हैं अपने जो भावनाई हैं वे लक्षित कर रहे है तो इसके अंदर भी अपने देखते हैं कहना कहना ये सब देखिये एक्जिसे आ रहे हैं तो कहना हम भी इसमें भी यमक अलंकर का ही प्रयोग किया गया कि कहना कहने के बारे में आ रहे हैं सब देखिये से अब राच भी एक्जिसे हैं तो यहां पर यमद अलंकर का प्रियुक किया गए और साथ ये साथ इन के दर अनुक्रास जो अलंकर है उसकी छटा भी दिश्टब्य है तो ये था हमारा अध्याई पांच भुवाने पुशाद मिश्तुद्वार रचित घर की याद जिसके हमें भागचार का अधिर किया है और आगे भी हम इसका एक भाग है पांच माँ तो उसका भी अधिर करेंगे तो ये था हमारा भुवाने पुशाद मिश्तुद्वार रचित घर की याद कविता का कुछ अन्स जिसका आज हमने धिन किया है धन्यवाद